बहुत दिनों से ये वाला गेट नहीं दिखाया था इस गेट कि हर एक्सरसाइज में ड्रॉप नहीं करना, बैक पुल डाउन वगैरह हो गई, इस पर कम ध्यान दो, उसमें ड्रॉप सेट करता ही करता हूँ। हो गया। What is up guys, welcome back. अभी मैं अपनी फर्स्ट एक्सरसाइज कर रहा हूँ बैक के लिए, जो है इंक्लाइन बेंच पर डंबल रोइंग कर रहा हूँ मैं। और फर्स्ट सेट ही है मेरा ये थर्टी किलोज से। पिछली बार से और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुका हूँ मैं। पिछली बार मैंने पच्चीस से करा था तो हल्का लग रहा था, तो मैंने सोचा इस बार तीस से शुरू करते हैं डायरेक्ट। और ऑलरेडी मेरे रोम्बॉइड्स पता नहीं क्यों दर्द कर रहे हैं, पर फिर भी मैं बैक क्यों ट्रेन कर रहा हूँ मुझे नहीं पता। चलो भाई, दो, ओ बारह, ओ भाई तेरह रैप आ गए, ठीक था। चौदह कर देता पर वो पूरा नहीं आ पाया, तो तेरह ही ठीक है। एक सेट हो गया, दो और करता हूँ, फिर उसके बाद दूसरी एक्सरसाइज पे चलता हूँ। और आज ना मैं रोइंग मूवमेंट एक ही करूँगा, क्योंकि पता नहीं क्यों मेरी बैक ऑलरेडी सो रहा है और बैक ट्रेन करे मेरे को चार दिन हो चुके हैं, पर पता नहीं क्यों अभी भी सो रहा है। तो दो मैं वर्टिकल पुल मूवमेंट करूँगा और एक हॉरिजॉन्टल पुल मूवमेंट करूँगा। हॉरिजॉन्टल पहले ये मैं कर चुका, अब वर्टिकल पे चलेंगे तो दिखाऊंगा क्या करूँगा मैं। पहले ना मैं बड़ा सोचता था कि वीडियो में क्या बोलूँ, क्या बनाऊँ, किस टॉपिक पर बनाऊँ, और वो सोचते सोचते ना मैं इतना दिमाग से ही थक जाता था कि मैं जब वीडियो बनाने जाता था ना तो मेरा दिमाग बिल्कुल ब्लैंक हो जाता था। अब मैं क्या करता हूँ, मैं सोचता ही नहीं मेरे को क्या करना है, मैं डायरेक्ट कैमरा उठाता हूँ और वो वीडियो इतनी अच्छी बनती है ना भाई, ज़्यादा मैं सोचना ही बंद कर दिया मैंने, बस कैमरा उठाओ। और जब एडिटिंग करने बैठता हूँ ना तो मैं देखता हूँ भाई क्या वीडियो बनी है। <laughs> तो इसलिए भाई ज़्यादा सोचो मत, बस कर दो। <laughs> एक सेट मैं कर चुका हूँ इसका, सेकंड सेट है मेरा ये रोइंग का। भाई फेवरेट एक्सरसाइज बन चुकी है मेरी ये, जब से मैंने पहली बार ट्राई करी थी ना उसके बाद से। और इस जिम में ज़्यादा मशीनें हैं भी नहीं, पिछले जिम में बहुत ज़्यादा मशीनें थी तो चेंज कर सकते थे, इसमें तो चेंज ही नहीं कर सकते, ऑप्शन ही नहीं है अपने पास। और इसमें ना देखो मैंने इंक्लाइन का एंगल कितना ज़्यादा रखा हुआ है, जितना ज़्यादा रखोगे ना उतना आपकी अपर बैक पे आएगा, और जितना लो रखोगे उतना मिडल बैक पे आएगा आपकी, इसलिए ऊपर रखना है इस एंगल को। और ये वाली एक्सरसाइज ना आपके रियर डेल्ट को बहुत अच्छे से टारगेट कर देती है, और रोम्बॉइड्स को तो भाई फ्राई कर देती है। मेरे ऑलरेडी फ्राइड है और ये करके मैं और ज़्यादा फ्राई कर रहा हूँ उन्हें।
तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सोलह रैप आ गए। आप लोगों के साथ भी होता है कि ऐसा कि जैसे ये मैंने कि जैसे मैंने तीस किलो से पिछला पिछला सेट मारा था तो मेरे को हैवी लग रहा था, पर जब मैंने सेकंड सेट करा ना तीस किलो से तो मेरे को वही वेट लाइट लगा। पिछली बार तेरह आए थे मुश्किल से, इस बार सोलह आ गए बड़ी आराम से। पता नहीं क्यों होता है ऐसा मेरे साथ। अगर आपको एक अच्छी बैक चाहिए ना, जो क्या बोलते हैं <laughs> जो कट थिक थिक जो बैक कहते हैं, जैसे कट्स वगैरह दिखते हैं, रोम्बॉइड्स अच्छे डेवलप्ड है, अपर ट्रैप्स ट्रैप्स ये सब बहुत अच्छे से डेवलप्ड है और बहुत ज़्यादा थिक लग रही है देखने में बैक। जब बैक डबल बाइसेप मारते हैं तो ऐसे अलग अलग कट्स दिखते हैं ना, तो भाई आप वर्टिकल मूवमेंट होती है ना जो, जैसे लैट पुल डाउन वगैरह हो गई, इस पर कम ध्यान दो। ये नहीं कि ध्यान ही मत दो कि करो ही मत, करो, पर हॉरिजॉन्टल पुल वाली जो मूवमेंट होती है ना, अभी मैंने करी है इंक्लाइन पर, और जो सीटेड रोइंग हो गई, टी बार हो गई, इन सब पर ज़्यादा ध्यान दो क्योंकि ये आपकी बैक को ज़्यादा अच्छे से हिट करती है। ये मेरा ओपिनियन है। <laughs> मैंने अपनी बैक ऐसे ही डेवलप करी है हॉरिजॉन्टल पुल से, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, पर बहुत से बंदे नए हैं तो इसलिए मैं दोबारा बता रहा हूँ। अब मेरी एक, एक एक्सरसाइज हो चुकी है हॉरिजॉन्टल पुल, आज मैं दो वर्टिकल पुल करूँगा, तो वर्टिकल पुल पर चलते हैं जो है लैट पुल डाउन। अभी जो मैंने आपको हॉरिजॉन्टल पुल वाली बात बताई ना, थिक बैक के लिए जो हॉरिजॉन्टली पुल करना है आपको तो अच्छी बैक डेवलप होगी। कभी ना आप कैलिस्थेनिक्स वाले बंदों को देखना, जो लोग कैलिस्थेनिक्स करते हैं, यूट्यूब पर सर्च कर लेना, उनकी बॉडी आप जब देखोगे ना, जब उनकी बैक देखोगे तो उनकी ना बैक बहुत फ्लैट लगती है। जब वो बैक डबल बाइसेप पोज मारते हैं ना तो उनकी बैक बैक में विड्थ बहुत ज़्यादा होती है, पर बहुत ज़्यादा फ्लैट लगती है, उतनी ज़्यादा थिक नहीं होती। और जब बॉडी बिल्डर को देखना, क्योंकि वो हॉरिजॉन्टल पुलिंग ज़्यादा करते हैं तो उनकी बैक बहुत ज़्यादा वाइड के साथ साथ थिक भी लगती है, तो इसलिए हॉरिजॉन्टल मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट एक्सरसाइज है मेरी ये vertical movement, lat pull down. अब भाई सेट तो कर लूँ। आपने देखा होगा मैं लैट पुल डाउन पर उतना ध्यान नहीं देता मेरी वीडियोस में, मैं हॉरिजॉन्टल पुल पर ज़्यादा ध्यान देता हूँ।
पंद्रह रैप आ गए, पंद्रह बोला नहीं जाता वर्कआउट के बीच में, पंद्रह रैप आ गए। वेट सोच रहा हूँ बढ़ा लूँ अगले सेट के लिए। अब लास्ट सेट है मेरा ये लैट पुल डाउन का, और ये ड्रॉप भी होगा। अब ड्रॉप करते हुए ना आप दो चीज़ों का ध्यान रखा करो। ज़्यादातर मेरे से बिगिनर्स क्वेश्चन पूछते हैं कि ड्रॉप सेट कैसे करना चाहिए। अब ड्रॉप सेट का ना मेरे दो क्राइटेरिया रहते हैं कि हर एक्सरसाइज में ड्रॉप नहीं करना, और दूसरा जब ड्रॉप करूं तो ज़्यादा वेट कम नहीं करना एकदम से। जैसे अगर मैं अभी लैट पुल डाउन कर रहा हूँ तो फिफ्टी किलो से कर रहा हूँ मेरा, और जब मैंने ड्रॉप करा तो मैंने ट्वेंटी परसेंट वेट गिरा दिया, मतलब फोर्टी किलो से अगला करा, फिर उसके बाद ट्वेंटी परसेंट और गिरा दिया, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दो ड्रॉप करता हूँ, इससे ज़्यादा मैं नहीं करता, और एकदम से वेट कम नहीं करता, और हर एक्सरसाइज में ड्रॉप नहीं करना भाई। लास्ट सेट है मेरा ये। ओ भाई, अब मैं इससे ज़्यादा कम करूँगा ना तो वेट बहुत कम हो जाएगा, इसलिए मैं लास्ट ड्रॉप में मेरे, और कोई फ़ायदा नहीं है फिर ज़्यादा हल्के वेट से करने से। ओ भाई, that was good. आज पता नहीं क्यों मेरी बैक ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सो रहा है, तो मैं और ज़्यादा वेट नहीं उठा रहा। दो एक्सरसाइज मैंने वेट्स के साथ कर ली, एक मैं बॉडी वेट के साथ कर रहा हूँ पुलअप्स। तीन सेट करूँगा इसके फेलियर तक। पुलअप्स, पुशअप्स और बार डिप्स, ये ऐसी एक्सरसाइज है जो भाई मैं अपने स्केड्यूल से कभी भी नहीं उठाता। वेट्स उठाना तो इम्पोर्टेंट है ही, ये तीन मूवमेंट भाई, ये बेसिक तीन मूवमेंट भाई बहुत ज़रूरी है, इसको बिल्कुल मत हटाया करो अपने शेड्यूल से। वेट उठाना भी ज़रूरी है, पर भाई ये तीन तो करा ही करा करो, चाहे एंड में करो, बीच में करो या पहले करो। और जो बिगिनर्स है ना भाई, इन तीन मूवमेंट पे ध्यान दो, और जब तुम जिम में वेट उठाओगे ना तो उस पर भी फ़र्क पड़ेगा, मतलब आप ज़्यादा उठा पाओगे, ज़्यादा अच्छे से उठा पाओगे। तो भाई हाँ, लास्ट एक्सरसाइज है मेरी ये Back day के लिए। इसके बाद मेरा Back day एंड हो जाएगा, जो है रिवर्स फ्लाई मेरे रियर डेल्ट्स के लिए। ओ भाई क्या फील आ रहा है रियर डेल्ट्स पर।
Dear members, it's an important announcement for all of you.
ग्यारह
Please leave the tower when you use equipment.
बारह
Pay back your weight after years. No
Rear delts के साथ पता है क्या सीन है, जैसे रियर डेल्ट्स कर रहा हूँ मैं, अच्छे रैप लग रहे हैं, दस ग्यारह बारह लग रहा है, पाँच छः और आ जाएंगे, एकदम से जान खत्म हो जाएगी। बारह पे अटक गया, तेरह आ ही नहीं रहा। अगर मैं किसी भी बॉडी पार्ट की एक एक्सरसाइज कर रहा हूँ ना सिर्फ, तो मैं उसमें ड्रॉप सेट करता ही करता हूँ। जैसे अभी मैं अपने रियर डेल्ट ट्रेन कर रहा हूँ तो मैं इस एक्सरसाइज में तीन सेट करूँगा और आखिरी वाला ड्रॉप होगा ही होगा। एक सेट मेरा हो चुका, दो और करूँगा, आखिरी वाला ड्रॉप होगा, उसके बाद मेरी टर्न है। बहुत दिनों से ये वाला गेट नहीं दिखाया था, इस गेट पे पोजिंग नहीं करी थी। और जिम वाली जो क्लिप देखी मैंने अभी, भाई इतनी गंदी आई है ना पोजिंग की, तो भाई एक बार फिर देख लो। <laughs> ओह, भाई इस गेट पे इतनी अच्छी अच्छी फ़ोटो आती है ना, इतनी अच्छी वीडियो आती है ना, एनाबॉलिक गेट है ये। ओह। अब अपनी पोस्ट वर्कआउट मील बनाता हूँ मैं, जो है दिखाता हूँ। मेरी post workout meal which is this paneer plus rice, और ये ज़ीरो कैलोरी ड्रिंक है। कोई डेली डेली नहीं पीता मैं, कभी कभी ठीक है ये, डेली डेली आपके गट के लिए ठीक नहीं होती है, कभी कभी पी सकते हो। और अगर इसकी फुल रेसिपी आपको देखनी हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक डाल दूंगा, उसमें मैंने पूरी रेसिपी बताई हुई है इसकी। और एक दिक्कत ना आती है कि लोग सोचते हैं हमें वर्कआउट के बाद ना ऐसा खाना खाना चाहिए जो क्विकली डाइजेस्ट हो जाए और हमें प्रोटीन मिल जाए उससे तुरंत की तुरंत, तभी हमारी बॉडी बनेगी। भाई ऐसा कुछ भी नहीं होता, आप कुछ भी खा सकते हो वर्कआउट के बाद। और मैं तो तुरंत बाद खाता भी नहीं हूँ वर्कआउट के, मैं एक से डेढ़ घंटा वेट करता हूँ, दो घंटे भी हो जाते हैं कभी कभी, कभी मैं कहीं चला जाता हूँ तो तीन घंटे भी हो जाते हैं। तो एकदम से खाना कोई ज़रूरी नहीं है और ऐसा भी खाना ज़रूरी नहीं है जो ईज़िली डाइजेस्ट हो जाए। ये इसमें पनीर है और पनीर इतनी जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता, इसमें केसीन प्रोटीन होता है, स्लोली डाइजेस्ट होता है। तो ऐसा नहीं है कि मैं ये खाऊंगा तो भाई मेरे को मेरे गेन्स रुक जाएंगे या मेरी जो एनाबॉलिक विंडो है वो मैं मिस कर दूंगा, ऐसा कुछ नहीं होता। पूरे दिन का प्रोटीन मैटर करता है आपका, एक टाइम की मील इतनी मैटर नहीं करती।